नमस्कार दोस्तों, अगर आपका भी YouTube के ऊपर एक अपना चैनल है और आप उसके ऊपर वीडियो अपलोड करते हैं तो आज की वीडियो को आप देखते रहिए, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपने चैनल के ऊपर ये जो सोशल वेबसाइट्स के लिंक होते हैं जैसे Facebook, Twitter, Instagram, YouTube या वेबसाइट्स या ब्लॉग का लिंक होता है, ये शॉर्टकट्स, ये आइकॉन्स जो आपको दिखाई दे रहे हैं चैनल के ऊपर, ये आप कैसे बना सकते हो सो that आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं या व्यूअर्स हैं वो इजीली आपके Facebook पेज को, Twitter पेज को देख सकें। So keep on watching computer Guruji channel. चलिए बढ़ते हैं आज के वीडियो के। ओके फ्रेंड्स, अपने YouTube channel में अगर आप भी जो है सोशल नेटवर्किंग साइट्स के लिंक डालना चाहते हैं या उनको एडिट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पे देखिए पेंसिल का सिंबल आ रहा है, यहाँ भी पेंसिल का सिंबल आ रहा है। इस पेंसिल के सिंबल से आप यहाँ का लोगो चेंज कर सकते हैं और इस पेंसिल के सिंबल से आप जो है अपने चैनल की वॉल चेंज कर सकते हैं। तो यहीं पे आपको एक बार क्लिक करना है। ये देखिए एडिट लिंक्स या edit channel art. Channel art का मतलब है कि आप जो है चैनल का ये लोगो और प्लस ये वॉल चेंज कर सकते हैं, और एडिट लिंक मीन्स कि ये जो लिंक हमने यहाँ बना रखे हैं चैनल्स के, इनको आप एडिट कर सकते हो और नए लिंक आप डाल सकते हो। तो जैसे कि अभी हमने ये लिंक चेंज करने हैं तो मैं एडिट लिंक पे क्लिक करता हूँ। जैसे हम एडिट लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि ये देखिए, ये हमारे पास चैनल की डिस्क्रिप्शन प्लस उसके जो है एडिट लिंक्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं।
आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि computer guruji चैनल को आप YouTube पे तो SUBSCRIBE कर ही रहे हैं, इसके अलावा अगर आप चाहे तो आप Facebook पे भी हमारे computer guruji चैनल के पेज को Like कर सकते हैं और Twitter पे आप computer guruji चैनल को फॉलो कर सकते हैं। उसके अलावा लिंक्डइन website पे भी computer guruji चैनल अवेलेबल है, वहां पे भी आप हमें जो है फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास जो है computer guruji चैनल का एक अपना जो है Official website है, उस website पे भी आप विजिट करें और computer guruji चैनल के जो मैक्सिमम पुराने वीडियोज हैं जो आप नहीं देख पाए उनको भी आप वहां पे देख सकते हैं। ये सारे वीडियोज हमारे Facebook, Twitter, LinkedIn and हमारी Official website के ऊपर अवेलेबल हैं। और अगर अभी तक आपने computer guruji चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया हुआ है तो इसको SUBSCRIBE कर लें, और अगर आपने SUBSCRIBE कर लिया है then thank you very much for subscribing computer Guruji channel. So keep on watching computer Guruji channel.
Okay, यहाँ पे आप कस्टम लिंक्स देख रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, अभी Facebook का मैं आपको लिंक चेंज करके दिखाता हूँ। तो जो भी आपका URL पहले से है जिसको आप चेंज करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें और डिलीट करें।
या अगर आपका नया URL है तो यहाँ पे आप अपना URL जो है वो टाइप करें और उसको पेस्ट करें। यस, जैसे ये देखिए मैंने नया URL http://www.facebook.com/computerguruji यहाँ पे डाल दिया है, because के यहाँ पे URL change हुआ था हमारा। उसके बाद मैं Twitter का नया URL डाल देता हूँ। यहाँ पे आपने अपना नया URL लिख देना है। जैसे मैं लिख रहा हूँ computerguruji. ये क्यों चेंज करने की जरूरत पड़ती है कि कभी कभी जो है बाकी सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे हमें जो है URL available नहीं हो पाते, सो हमें जो है इनको चेंज करने की जरूरत पड़ती है। Instagram पे डाल देता हूँ, उसके बाद YouTube के ऊपर सेम है। जैसे आप दोस्तों URL डाल लेते हो, नए URL डाल लेते हो या एडजस्टिंग को आपने चेंज किया है वो URL आप डाल लेते हो, तो उसके बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक करना है सो that ये सारा जो है सेव हो जाए। जैसे हम डन पे क्लिक करते हैं तो हमने जो भी चेंजेस करी हैं इसके लिंक्स के अंदर वो सारी यहाँ पे जो है सेव हो जाएंगी। ओके, लाइक this friends, आप देख पा रहे हो यहाँ पे 6 जो है हमने लिंक्स जो ऐड करे हैं वो सक्सेसफुली चेंज हो गए हैं। और अभी एक बार दोबारा हम चैनल को जो है देख लेते हैं। computerguruji पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा चैनल जो है दोबारा से हमें दिखाई देगा। सो अगर फ्रेंड उसके बाद हम देखते हैं तो ये देखिए हमारे यहाँ पे चैनल्स में जो है Facebook और Twitter, Instagram और हमारा ब्लॉग जो है और प्लस हमारी वेबसाइट्स जो है ये सब के लिंक जो है यहाँ पे डिस्प्ले होने शुरू हो गए हैं। और इस प्रकार आप जो है अपने नए लिंक्स जो है अपने चैनल में ऐड कर सकते हैं। अभी जैसे मैंने Facebook पे ऊपर क्लिक किया था तो ये देखिए Facebook का पेज हमारा खुल गया है और इसको मैं बंद करता हूँ। अभी नेक्स्ट हम जो है Twitter को चेक कर लेते हैं। Twitter पे क्लिक करता हूँ। जैसे हम Twitter पे क्लिक करते हैं ये रहा हमारा जो है Twitter का हैंडलर computerguruji, जो हमने URL दिया था सक्सेसफुली यहाँ पे अपडेट हो गया है। नेक्स्ट ये देखिए हमारा जो है Instagram है, Instagram के ऊपर भी यहाँ पे सक्सेसफुली आ गया है। सो इस प्रकार दोस्तों आपने सीखा कि कैसे आप अपने चैनल के अंदर जो है सोशल वेबसाइट्स के लिंक जो है आप डाल सकते हो। एंड I think कि आपको एक नई जानकारी मिली होगी। और अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं और आपने अभी रिसेंटली चैनल बनाया हुआ है तो आप अपना सोशल नेटवर्क उसमें ज़रूर डाल दें सो that आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है व्यूअर्स मिल सकें और आपका चैनल जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है लोगों के सामने आ सके।